हेलो फ्रेंड्स, स्वाद चैनल में आप लोगों का एक बार आज फिर से स्वागत है। मैं हूँ रितु। आज मैंने बनाए हैं बिल्कुल घर के बेसिक सामान के साथ में दो ऐसे ज़बरदस्त नाश्ते जिनको आप बच्चों के टिफ़िन में भी रख सकते हैं, कोई आपके घर पे आने वाला हो तो भी आप बना सकते हैं, या घर में आपका ऐसे ही कुछ खाने का मन हो तो आप इसे बना सकते हैं। इसमें जो जितने भी चीज़ें यूज़ हुई हैं वो सब आपको अपने घर पर ही मिल जाएँगी। तो आइए फटाफट से वीडियो में देख लेते हैं कि ये टेस्टी वाले नाश्ते कैसे बने हैं। इसको बनाने के लिए सबसे पहले चाहिए हमें मूंग की दाल। मैंने यहाँ दो बाउल भर के मूंग की दाल ली थी, जिसको मैंने धोकर अच्छी तरह से एक घंटे के लिए पानी में वॉश कर दिया था और फिर इसका सारा पानी निकाल दिया है। अब इसको हम क्या करेंगे, पीसना है हमें इसे। मिक्सर के आप जार में से डाल दीजिए, साथ में डाल दीजिए दो तीन हरी मिर्च और इसको बिल्कुल बारीक पीस लीजिए। ये देखिए, जैसे मैं आपको दिखा रही हूँ ना, बिल्कुल इस तरह का बारीक पीस लीजिए। पीसते समय फ्रेंड्स पानी बिल्कुल भी मत डालिएगा, अगर ज़रूरत लगे तो सिर्फ एक टेबल स्पून पानी आप इसमें डाल सकते हैं। अब हमने क्या करना है कि इस बैटर से हमने दो चीज़ें बनानी है, तो बाउल में मैं इसका आधा हिस्सा ही निकालूंगी और हाफ को मैंने साइड पे रख दिया है। अब इसमें मैं मिला रही हूँ बारीक कटा हुआ प्याज और इसके साथ में बारीक कटी हुई शिमला मिर्च। आप चाहें तो इसमें और भी सब्जी डाल सकते हैं, जैसे आप इसमें गाजर डालना चाहते हैं तो उसे ग्रेट करके डाल सकते हैं, टमाटर भी डाल सकते हैं बारीक बारीक कट करके। और साथ में मैंने डाल दी है इसमें ढेर सारा बारीक कटा हुआ हरा धनिया, थोड़ी सी चिली फ्लेक्स और स्वाद अनुसार नमक, और थोड़ी सी डाल दी है इसमें करीब दो तीन हरी मिर्च बारीक बारीक कट करके। अगर आप हरी मिर्च नहीं खाते हैं तो आप हरी मिर्च को हटा भी सकते हैं। गाढ़ा गाढ़ा से इसका बैटर बना लीजिएगा, आप एकदम से पानी मत डालिएगा इसमें। अभी ये थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है तो आप टेबल स्पून से करके पानी डालिए। जैसे मैं ये मैं यहाँ पर डाल रही हूँ ना, मैंने दो टेबल स्पून पानी इसमें और डाला है ताकि इसकी कंसिस्टेंसी को मैं थोड़ा सेट कर सकूँ। ये देखिए, दिख रही है ना आपको इसकी कंसिस्टेंसी। ये हल्का सा अभी गाढ़ा लग रहा है तो इसमें थोड़ा सा पानी और डालेंगे ताकि जब इसको हम फैलाएं, यानी इससे जब अपना नाश्ता बनाएं तो वो आसानी से बन सके। अगर आप एकदम से पानी डाल देंगे या दाल पीसते समय बहुत ज़्यादा पानी डाल देंगे तो फिर ये आपसे कंट्रोल में नहीं आएगी दाल और आपका नाश्ता बढ़िया नहीं बनेगा। बस अब इसको रख दीजिए साइड पे। मैंने यहाँ पर ब्रेड ली थी, आप वाइट या ब्राउन कोई भी ब्रेड ले सकते हैं। अब आपने एक पैन लेना है, उसको रख दीजिए गैस पर, उसमें हल्का सा ऑयल लगा के जो ये मूंग की दाल का बैटर था ना, इसको आप चमचे से फैला दीजिए। बहुत मोटा नहीं फैलाना है। और इसके ऊपर रख दीजिए अपनी ये ब्रेड और उसको अच्छी तरह से जो ये मूंग की दाल का बैटर है ना, इससे इसको कवर कर दीजिए। और फिर ऐसे एक चमचा लेकर इसको साइड से अच्छी तरह से सेट कर लीजिए। इसको बिल्कुल स्क्वायर शेप का बना लीजिए, जैसे हमारी ब्रेड होती है ना, उस तरह का आप इसे बना लीजिए। इसमें जो भी सामान यूज़ हुआ है फ्रेंड्स, आपको दिख ही रहा होगा, वो सारा घर में होता है। आपके पास मूंग की दाल भी होगी, प्याज सबके घर में होता है, शिमला मिर्च भी मोस्टली घर में होती ही है, और जो हमने नमक मिर्च मसाले डाले वो भी हमारे पास होते हैं। और ये खाने में बहुत हेल्दी है और बहुत टेस्टी है। बच्चे अक्सर ऐसे सब्जियां खाने में और मूंग की दाल खाने में नखरे करते हैं ना, तो उसके लिए ये बेस्ट है। बस धीमी आंच करके इसको ढक दीजिए और छोड़ दीजिए। तब तक जो हमारे आधी मूंग की दाल को हमने बचा लिया था ना, उसको मैंने दूसरे डोंगे में निकाल लिया है और उसमें डाल दिए तीन टेबल स्पून भर के सूजी यानी रवा। कोई भी सूजी आप ले सकते हैं, मोटी या बारीक जो भी आपके पास है। और उसमें डाल दीजिए थोड़ा सा पानी, क्योंकि सूजी जो है अभी भीगेगी तो इसमें जो पानी होगा ना, वो सूजी सारा पी लेगी। और साथ में डाल दीजिए सब्ज़ियाँ, जैसे मैंने डाल दी है शिमला मिर्च, प्याज डाल दी है। साथ में अब इसको चटपटा बनाने के लिए इसमें हरी धनिया डाल दीजिए, हरी मिर्च डाल दीजिए, थोड़े से चिली फ्लेक्स डाल दीजिए और साथ में डाल दीजिए जो कच्चा वाला जीरा होता है ना, वो उसका फ्लेवर इसमें बहुत अच्छा लगता है। और साथ में स्वाद अनुसार नमक डाल दीजिए। इसको अच्छी तरह से मिक्स कर दीजिए और फिर इसको आप ढक के रख दीजिए साइड में, ताकि जो सूजी है ना, वो जो भी पानी उसने एब्जॉर्ब करना है वो अच्छी तरह से पानी को पी ले, यानी पानी को ऑब्जॉर्ब कर ले अपने अंदर। और फिर पता लगेगा कि हमें इसकी कंसिस्टेंसी कैसे रखनी है। तो बस इसको मिक्स कीजिए और ढक के रख दीजिए साइड पे। तो जब तक हमारा ये मूंग दाल टोस्ट तैयार हो रहा था, तब तक आप ये काम कर सकते हैं। बस आइए इसको देखते हैं। मैंने इसको खोला है, गैस की फ्लेम को मैंने रखा था धीमा और इसको हल्का सा ऊपर से लगा दीजिए आप ऑयल। तो दूसरे साइड से मैंने इसको टर्न कर दिया। ये देखिए, वाओ, कितना बढ़िया इसका कलर आ गया है, कितना अच्छा ये सिका है। तो इसी तरह से अब दोबारा आपको इसे ढकने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। ये देखिए, दोनों साइड से मैंने इसको बढ़िया सा क्रिस्पी सा कर लिया है फ्राई। अब मैं आपको इसे कट करके दिखाती हूँ। ये खाने में फ्रेंड बहुत टेस्टी लगता है। तो है ना कितना मज़ेदार इसको बनाना, इजी भी बहुत है और खाने में ये टेस्टी भी बहुत लगता है। तो ये लीजिए, अंदर से इसमें ब्रेड है और ऊपर से दोनों साइड से मूंग की दाल की फिलिंग और ढेर सारी सब्जियां जो खाने में बहुत मज़ेदार लगती है। अब जो हमारा ये दूसरा वाला बैटर था ना, जिसमें हमने सूजी मिक्स करी थी, वो भी हमारा हो गया है रेडी। अब गरम गरम तेल लीजिए कढ़ाई में, यानी कढ़ाई में तेल डालिए, उसको अच्छी तरह से कर लीजिए गरम। फिर अपनी गैस की आंच को कर दीजिए मीडियम और उसमें अपने ये धीरे धीरे मूंग की दाल के पकौड़े आप डालती जाइए। और हाँ फ्रेंड्स, अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक के बटन को फ्रेंड्स ज़रूर हिट कीजिए और अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स में मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताइए कि आपको मेरी वीडियोस कैसी लगती हैं और आप कहाँ कहाँ से मेरी वीडियो को देख रहे हैं। तो ये देखिए, दोनों साइड से इसको उलट पुलट करके मीडियम टू हाई फ्लेम पे, यानी मैंने कभी मीडियम रखी थी फ्लेम और कभी हाई रखी थी, इसको बढ़िया सा कर लिया है क्रिस्पी। तो कितना मज़ेदार है ना, एक ही मूंग की दाल से दो दो नाश्ते बनके हो गए हैं रेडी। घर के लोग आपके बिल्कुल खुश हो जाएंगे ये टेस्टी वाले नाश्ते खाकर। आप चाहें तो इसे बच्चों के टिफिन बॉक्स में भी रख सकते हैं। ये जो मूंग दाल टोस्ट है ना, ये बच्चे आप देखिएगा स्कूल के टिफिन में रखेंगे ना तो फटाफट कैसे मजे से इसको चट करके आते हैं। आपके घर में भी सबको ये बहुत पसंद आने वाला है। इसे सॉस और ग्रीन चटनी के साथ खाइए, बहुत मज़ेदार लगते हैं। पकौड़े भी मैं आपको दिखाती हूँ, ऊपर से बिल्कुल क्रिस्पी हैं और अंदर से बिल्कुल नरम। जल्दी मिलूंगी मैं आपसे ऐसी नई नई वीडियोस के साथ में। Bye bye, take care.